नमस्कार दोस्तों मैं अमर जीत आप सभी का अपने यूटीब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और मैं एक पर फिर से हाजिर हूँ एक बहुत इंटरसिंग और मिस्ट्री से बढ़ी हुई वीडियो लेकर और इस वीडियो को देखने के बाद आपको डर और दहशत मैंसूस हो सकता है तो दोस्तों आज की हमारी ये कहानी बिल्कुल सची गटना पर आधारी थै हमारी एक गहानी शुरू होती है 29 दिसमबर सन 1953 से और वो भी अमेरिका के एक छोटे से शहर कैरोलीना से कैरोलीना में एक जगा है जिसका नाम है ब्लेंडन बोरो वहां से तो दोस्तों रात का समय था और एक ओरत अपनी दुकान को बंद करके अपने घर जाने की तैयारी में थी और अपनी घर जाने की तैयारी में जब वो अपनी दुकान को लॉक करने लगी तो ताला लगाते वक्त उसमें अपने पडोसी के कुत्ते को भंगते हुए और गुराते हुए सुना और जब वो देखने के बाहर गई कि ऐसा क्यों हो रह तो जो उसने देखा उसको देखकर उसके होश उड़ गए, वो बिल्कुल हैरान रह गई, उस ओरत ने एक बहुत बड़े बिल्ली की शकल वाले गिनोने से जानवर को देखा, और दोस्तों ये गटना पहली गटना थी जिसमें वो अजीब सा बिल्ली जैसे दिखने वाला जा जैसे जैसे फैलने लगी, तो लोगों के मन में दहशत घर करने लगी, शहर के सभी लोग अपना काम पूरा करके रात होने से पहले पहले अपने घरों में जाकर छुप जाया करते थे, क्योंकि वो जानवर रात के समय में ही शिकार करता था, या रात के समय में ही किसी इनसा पर हमला करता था और एक दिन शाम के समय में वहां के किसान ने वहां के पुलिस डिपार्टमेंट को कॉल करकर अपने खेतों में बुलाया और जब पुलिस वालों ने उसके खेतों में जाकर देखा तो उनके भी होश उड़ गए उस खेत में दो कुत्नों की लाशे थी जिनक शरीर को बिल्कुत चीरफाड कर दिया गया था और उनके बचे हुए हिस्तों पर खून ही खून था और अब इसके बाद धीरे धीरे इंसानों के ओपर भी हमले की खबरें सबके सामने आने लगी और एक पर एक कार सर्विस टेशन के मालिक ने पुलिस को कॉल किया और बुला से जांस की तो ये पता चला कि वो जानवर 6 फिट लंबा, 48 इंच उंचा और बिल्ली की शकल का दिखने वाला जानवर है जिसके लंबे लंबे नाखून और एक उंच भी है और जैसे जैसे दिन बीटते गए उस जानवर के हमलों की खबरें लगातार फैलती गई कई लोग वहां के न्यूस चैनलस में दिखाई जाने लगी तो वहां के आस पास के और कई सारे लोग उस जानवर का शिकार करने के लिए ब्लैडन बोरो आने लगे और ब्लैडन बोरो के लोग अपने घर का बात्रूम हमेशा अपने घर के बाहर की तरफ बनाते थे अपने घर से थो बाद उस जानवर को मार दिया गया और मारने के बाद उस जानवर को वहां के एक फ्लाक पोल के उपर टांग दिया गया और वहां से उस जानवर को ना मिला दा बीस्ट आफ ब्लैडंबोरो लेकिन सबसे बड़ी हरानी वाली बात ये थी कि जब उस जानवर को मार कर उस पोल पर टांगा गया था तो उसके अगले दिन ही वो जानवर उस पोल के उपर से अचानक रह समय तरीके से गायब हो चुका था और उसके पैरों के निशान भी मिले जो की जंगल से होते हुए दलदल की तरफ जाते थे और उस दिन के बाद से सबी चीजें शान्त हो गई जानवर पर और इंसानों पर होने वाले हमले भी बिल्कुल थम गए और दोस्तों क्या आप लोग जानते हैं कि यह मिस्ट्री आज भी मिस्ट्री है यह राज आज भी एक बहुत बड़ा राज बना हुआ है कि वह जानवर कौन था कैसा दिखता था कहां से आया था और कहां चला गय तो दोस्तों आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं मुझे वीडियो में कमिट करके बदा सकते हैं और अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा लाइक शेयर कमिट जरूर कीजे और बेल आइकन को प्रेस करके म बहुत बहुत धनेवाद.